सो हे नमस्कार दोस्तों, फाइनली जो हमारा miui 13 का Control Center है वो आ चुका है। यहाँ पर जब Xiaomi ने लॉन्च किया था miui 13 का अपडेट, तब गाइस जो Control Center था कुछ इस तरह का शो करता था, बट जब ऑफिशियली बीटा वर्जन आया तो उसमें किसी भी तरह का नया अपडेट है वो हम लोगों को देखने को नहीं मिला था। गाइस यहाँ पर नॉर्मली miui 12, 12.5 और 12.5 एनहांस एडिशन में कुछ इस तरह का डिफॉल्ट Control Center है वो हम लोगों को देखने को मिल जाता है। तो आने वाला जो miui 13 का Control Center है उसको आप कैसे यूज कर सकते हैं, क्या अपने डिवाइस में डाउनलोड कर पाएंगे या नहीं, सारी बातें आपको आज की इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो मेक श्योर आप हमारे चैनल techrush को सब्सक्राइब करें अगर आपको miui 13 रिलेटेड कोई भी वीडियो देखना है तो। आइए गाइस शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो गाइज यहाँ पर जो miui 13 का Control Center है उसको अनेबल करने के लिए आपको दो तीन शर्तें याद रखना है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपकी डिवाइस में miui 13 का बीटा अपडेट नहीं आया है तो थोड़ा होल्ड कर जाओ। इसके बाद अगर आपकी डिवाइस में एंड्रॉइड 12 का भी अपडेट नहीं है फिर भी आप ठहर जाओ, क्योंकि गाइज यहाँ पर हो सकता है आपके डिवाइस क्रैश भी कर जाए और आपके डिवाइस ब्रेक हो जाए। यहाँ पर मैं आपको आगे दिखाता हूँ जो मेरा एक डिवाइस है वो भी यहाँ पर क्रैश कर गया था। बट सबसे पहले बात करते हैं इसको अपडेट करना है या इंस्टॉल करना है तो क्या-क्या कंडीशन है और क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। तो गाइज यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मैं आपको जो Control Center का जो लेटेस्ट लिंक है वो प्रोवाइड करवा दूंगा, बट सबसे पहले आप एक पोस्ट जरूर चेक कर लीजिएगा। ये जो अपडेट है गाइज वो सभी Redmi, Xiaomi, Poco के लिए अवेलेबल है। जो नॉर्मल Control Center है आप यहाँ पर देख सकते हैं, उसको आप चेंज करके कुछ इस तरह का कर सकते हैं, जिसमें आपको गाइज दो वॉल्यूम पैनल मिल जाएगी, एक वॉल्यूम पैनल है, दूसरा है ब्राइटनेस कंट्रोलर। अब यहाँ पर अनेबल करने के लिए आपको क्या-क्या रिक्वायरमेंट है तो गाइस यहाँ पर स्क्रीन पर रीड कर सकते हैं। तो सबसे पहले गाइस आपको चाहिए सिस्टम यूआई प्लगइन का लेटेस्ट अपडेट 13.0.0.4.0। तो वो कैसे मिलेगा, तो यहाँ पर डाउनलोड सिस्टम यूआई प्लगइन पर आप टैप करेंगे तो आपका जो फाइल है वो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। टेलीग्राम में आपको जो लिंक है वो मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस जो लेटेस्ट अपडेट है उसकी फाइल को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको अपना जो डिवाइस है उसको रिस्टार्ट कर देना है। तो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जो नॉर्मल Control Center है वो इंस्टॉल है। इंस्टॉल नया miui 13 control center install करने के लिए सिस्टम यूआई प्लगइन का जो लेटेस्ट अपडेट है यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं 13.0.0.4, उसको आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करते ही आपका जो Control Center है वो अनेबल हो जाएगा। अब मेन बात आती है गाइस, जैसे ही आप इस सिस्टम यूआई प्लगइन को अप्लाई करेंगे तो कुछ कुछ डिवाइस जो है वो यहाँ पर क्रैश कर जाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आप वार्निंग को रीड कर लीजिए, install at your own risk. हो सकता है गाइस आपका फोन यहाँ पर बिल्कुल डेड हो जाए, अगर आपका डिवाइस का बूट लोडर अनलॉक नहीं है फिर भी गाइस काफी मुसीबत खड़ी हो जाएगी। तो सबसे पहले गाइस मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ, जैसे मैंने सिस्टम यूआई प्लगइन को हमारे डिवाइस में यूज किया तो हमारा जो फोन है वो बिल्कुल क्रैश कर गया। यहाँ पर देख सकते हैं सिस्टम यूआई प्लगइन है, जैसे मैंने हमारे जो फोन है उसमें इंस्टॉल किया, मेरे फोन में ना कोई एंड्रॉइड 12 का अपडेट था ना कोई miui 13 का।
जैसे गाइस यहाँ पर मैंने ये फाइल सिस्टम यूआई प्लगइन को डाउनलोड करके इंस्टॉल किया तो पूरा फोन है वो क्रैश कर गया। बाई चांस बाई गॉड जो मेरा फोन में बूट लोडर अनलॉक था तो कुछ भी कुछ भी दिक्कत नहीं आई, मेरा फोन बिल्कुल रिकवर हो चुका और गाइस मेरा जो फोन है वो अभी फिर से सही सलामत रन करता है। आप गाइस यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं जो मेरा फोन है उसकी स्क्रीन ऑन होती है फिर ऑफ हो जाती है। गाइस यहाँ पर आप एक बार चेक कर सकते हैं कुछ इस तरह का जो मेरे को एरर है या कुछ इस तरह का जो फोन क्रैश है वो कर गया था। तो गाइस ये काफ़ी बड़ा पंगा हो जाएगा अगर आपकी डिवाइस में ये गलती हुआ। तो करंटली मैं कहना चाहता हूँ अगर आपकी फ़ोन में कोई भी दिक्कत नहीं है, बिल्कुल मस्त चलता है, तो अभी के लिए गाइस आप एक नया फाइल नई एपीके को डाउनलोड मत करिएगा, क्योंकि करंटली बीटा फेज में है, हो सकता है आपके डिवाइस का ब्रेक हो गया तो फिर उसको रिकवरी में लाना इम्पॉसिबल हो जाएगा। तो मेक श्योर थोड़े टाइम के लिए गाइस आप होल्ड कर लो, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे कमेंट मेरे को miui 13 वीडियो पर आ रही थी कि भाई Control Center कब आएगा, कैसे हम इंस्टॉल कर पाएंगे। तो मैंने आपको मेथड प्रोसेस सब कुछ बता दिया, अब आप पर डिपेंड करता है आपको डाउनलोड करना है या नहीं। मैं 101% रिकमेंडेड करता हूँ आपको डाउनलोड नहीं करना है। सिर्फ और सिर्फ ये वीडियो इसीलिए बनाया कि आपका जो फ़ोन है वो क्रैश ना कर जाए, इसीलिए आप थोड़ा सहल जाओ, क्योंकि यूट्यूब पर हो सकता है काफ़ी सारे वीडियो अवेलेबल हो जाएगा इसके बाद और आप लोग ने डाउनलोड कर लिया होगा, फिर काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा। तो करंटली ये सभी प्रॉब्लम से बचने के लिए कोई भी बीटा एपीके डाउनलोड मत करो और ऐसे ही इंटरेस्टिंग miui 13 के रिलेटेड सभी वीडियो देखने के लिए मेक श्योर आप हमारे चैनल techrush को सब्सक्राइब जरूर करिए। तो आइए गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।